Hello Everyone, Welcome to Unboxing Every Stuff आज हम लोग unboxing and review करने वाले हैं यही V-Guard का AC Voltage Sturplizer तो इस वीडियो को एंटर देखते रहे हैं, like, share and subscribe चरू कीचेगा तो यह हमारा V-Guard Voltage Sturplizer, आप देख सकते हैं, यह है Electronic Voltage Sturplizer कुछ इस तरह का यह दिखता है और यह इसका model अंबर है VG400 डिजाइन तो प्रोटेक्ट और एयर कंडिशनल, मैंने आप से काता ही एक AC-Based V-Guard Electronic Voltage Sturplizer कुछ ऐसा यह दिखता है, करेंगे इसके unboxing और देखेंगे क्या-क्या है इसके अंदर content इसकी आपको working range मिल जाएगी 170 Voltage to 270 Voltage और आपको 3 years की warranty इसमें मिल जाती है तो यही कुछ इसके features थे अब देखें साइट में, यहाँ पर हम लोंको सबसे पहले QR code दिख जाता है और यहाँ पर पुरा plane है और यह सारे देखे हुए हैं यहाँ पर इसके features जिसे इसका price की बात करें तो यह इसकी price है 2600 रुपए पर आप अगर इसको लेंगे Amazon मेरी link की थुरू तो आपको यह पड़ेगा सिर्फ उसे 1600 रुपए में तो वीडियो को एंटर देते रहे हैं और मेरी link से ही खरी देगा और इसमें आपको मिल जाएगी capacity आपको कोई भी टेंशन नहीं है और इसका model number VG 400 तो यही कुछ इसके में फीचर्स थे और यह color is gray आप इसमें black color भी ले सकते हैं तो थोड़ा side में देखते हैं तो हमें इस side भी कुछ और specification देखने को मिलते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं इसका input voltage जो मैंने आपको पहली बता है वह single passage 50 hertz 230 volt और इसका output इस्ट अपलाईजर है और यह बहुत अच्छा रहेगा अगर आपका इसी है up to 1.5 ton और इसमें आपको मैंज़ेगी high as low voltage cutoff ISO certified भी है और वहां की काफी सारे features हैं चलिए स्टार्ट करते हैं unboxing तो यह रहा हमारा प्यारा वोर्टेज इस्ट अपलाईजर इसको निकाल के देखते हैं कि सबसे पहले हमने को मिल जाता है यहां इसका warranty card electronic इस्ट अपलाईजर देख सकते हैं इसमें three years की warranty आपको मिल जाएगी रख देते हैं इसको इसकी वापिस box में और इसके साथ कुछ मिले हैं हम लोगों को screws जिससे आप इसको wall mount भी करवा सकते हैं क्योंकि इसमें wall mount का भी option है ना इसलिए तो अब दिख लेते हैं हमारे इस्ट अपलाईजर को तो यह प्लास्टिक रैप से पुड़ा रैप होके आए पैकेजिंग की बात करें तो यह पैकेजिंग की रंग में कोई भी कमी नहीं है चलिए इसकी प्लास्टिक रैप को हम लोग हटाते हैं पीछे से बहुत ज्याद ताइड पैकेजिंग इसमें आपको मिल जाती है इसके वायर्स में आपको प्लग नहीं मिलता है यह मुझे ड्रॉबैग लगता है प्लग देना चाहिए था पर फिर भी आप किसी भी लोकल मार्केट से इसका एक प्लग ले सकते हैं फिर आपको इसको लगवा के वाल मांट क्या फिर आप रखवा भी सकते हैं चलिए मैं इसको उतारता हूं प्रैकिंग क्योंकि बहुत ही ज्यादा अच्छी है चलिए प्लास्टिक रैप निकल गया है इसको रख देते हम लोग साइड में और तो यह है हमारा फाइनली वी गार्ड वोल्टेजिस्ट अप्लाइजर और यह इसके साथ कुछ दवाई में लिए जिससे यह गंदा नहीं होता है तो यह है कुछ इसका में डिजाइन जिसमें यह ग्रे कलर मतलब वाइट कलर का यहां पर आपको दिखाएगा इनपूट यहां पर दिखाएगा आउटपूट इसकी आउटपूट स्टिबलाइज है और इनपूट है 230 वाल्ट की मोडल लंबर तो आप जानते ही है 4G400 देख सकते हैं यह वी गार्ड अब देख लेते हैं पीछे की तरफ इसमें वाल माउंट का कैसा सेक्शन है देख सकते हैं यह कुछ वाल माउंट का है जिसमें आपको स्कूरूज की थरू यह वाल माउं इसमें स्कूरूज दिए गए हैं उससे आप इसे एजीली वाल माउंट करवा सकते हैं अचलिए साइड में देखें तो यहां आपको मिल जाता है QR कोड जिससे आप स्कैन करके इसकी और ऑथेंटिक सिटी भी पता कर सकते हैं और यह कुछ वही चीज़े हैं जो मैंने आपको अपी बताई हैं जैसे इसका इनपूर्ट आउटपूर्ट वही सारी चीज़े इसकी बाइंग लिंक आपको मिल जाएगी डिप्रिप्शन में उससे आपको यह सोला सोर उपय में पढ़ जाएगा तो इसे चेक इट आउट कीजिएगा और यह हैं इसके सारे वायर्स देख सकते हैं इसमें बहुत ही जादा लॉंग केबिल मिलती है आपको यह कुछ इसका ऐसा सिस्टम है जिससे आप इसको कनेक करके आपके एसी में यूज कर सकते हैं आप 3 Leir के इसमें वायर्श दे अंदर जो आपको कनेक करना हैं आपके फलक में अगर आपको चेहिए इसका installation guide तो मुझे comments में जरूर बताएगा आपके लिए मैं इसका installation guide जरूर बना के दूँगा और आपको ये video कैसा लगा comments में मुझे जरूर बताएगा और इस video को like, share and subscribe जरूर कीजेगा कि भ שלי कुछा रापके लिए झाँ जर प्रूर ऑपके जरूर आपके